नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकार आपके द्वार अभियान के दूसरे चरण में cm Hemant दो को साहेबगंज के कार्यक्रम में करेंगे शिरकत। Jharkhand की महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान का दूसरा चरण एक नवंबर 2022 से शुरू हो गया है। यह अभियान 14 नवंबर को समाप्त होगा। बता दें, मुख्यमंत्री Hemant सोरेन दूसरे चरण के अभियान के दौरान 2 नवंबर को साहेबगंज में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होकर लोगों को योजनाओं से जोड़ेंगे। इस मौके पर साहेबगंज में मुख्यमंत्री कुल दस हजार चार सौ इक्यासी लाख रुपए की चौदह योजनाओं का शिलान्यास एवं नौ योजनाओं का उद्घाटन भी करेंगे। साथ ही लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण भी करेंगे। मालूम हो कि पहले चरण के अभियान में इक्कीस लाख से अधिक आवेदन विभिन्न शिविरों में प्राप्त हुए, जिसमें से पंद्रह लाख से अधिक आवेदन का निपटारा किया गया। वहीं शेष आवेदन निपटारे की प्रक्रिया में है। प्रथम चरण के अभियान में सरकार की प्राथमिकता की योजनाओं के लिए बारह लाख से अधिक आवेदन प्राप्त हुए, जिसमें से आठ लाख से अधिक आवेदनों का निपटारा सुनिश्चित हुआ है। Jharkhand की राजधानी Ranchi समेत सभी जिलों में ठंड की आहट शुरू हो गई है। राज्य की तापमान में लगातार गिरावट हो रही है। मौसम विभाग की माने तो राजधानी और आसपास के इलाकों में पाँच नवंबर तक आसमान साफ रहेगा। वहीं सुबह में कहीं-कहीं कोहरा हो सकता है। मौसम शुष्क रहेगा। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में विशेष बदलाव की उम्मीद नहीं है। अधिकतम तापमान 26-27 तथा न्यूनतम तापमान 15-16 डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। बता दें, पिछले आठ दिनों में सबसे अधिक पारा उनतीस अक्टूबर को गिरा था। इस दिन पारा सामान्य से करीब तीन डिग्री सेल्सियस नीचे 14.4 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। Jharkhand स्थापना दिवस से पहले पीएम मोदी को याद आए बिरसा मुंडा। Jharkhand स्थापना दिवस से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को राजस्थान के मानगढ़ में Jharkhand के महान स्वतंत्रता सेनानी बिरसा मुंडा, वीर बुधु भगत और तिलका मांझी को याद किया। प्रधानमंत्री ने कहा है कि आज़ादी के इतिहास में आदिवासी वीरों के योगदान को वो जगह नहीं मिली जो मिलनी चाहिए थी। उनके संघर्ष को प्रमुखता नहीं दी गई। देश अब उन गलतियों को सुधार रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि आदिवासी वीरों ने सन अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले ही अंग्रेजी शासन के खिलाफ संघर्ष छेड़ दिया था। वर्ष 1780 में संथाल परगना में तिलका मांझी के नेतृत्व में दामिन सत्याग्रह लड़ा गया था। दामिन संग्राम लड़ा गया। उन्होंने कहा कि 1830 से 32 में वीर बुद्धू भगत के नेतृत्व में लड़का आंदोलन चला। वहीं 1855 में आज़ादी की यह ज्वाला सिद्धू कान्हू क्रांति के रूप में जल उठी।
ब्लाइंड क्रिकेटर सुजीत मुंडा से मिले cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कांके रोड Ranchi स्थित मुख्यमंत्री आवासीय कार्यालय में दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी सुजीत मुंडा से मुलाकात की। सुजीत मुंडा ने मुख्यमंत्री को अवगत कराया कि आगामी 4 दिसंबर से 17 दिसंबर 2022 तक आयोजित होने वाले blind cricket T twenty world cup के लिए उनका चयन टीम इंडिया में हुआ है। मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी सुजीत मुंडा को blind T twenty world cup में अच्छे प्रदर्शन के लिए शुभकामनाएँ दी है। मुख्यमंत्री ने मौके पर सुजीत मुंडा को क्रिकेट किट भी प्रदान किया। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने दिव्यांग क्रिकेट खिलाड़ी सुजीत मुंडा को Ranchi में जमीन और उसी जमीन पर घर देने का भरोसा दिया है। वहीं मुख्यमंत्री ने सुजीत मुंडा से कहा है कि राज्य सरकार आपके बच्चों की पढ़ाई का पूरा जिम्मा उठाएगी। आपके बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिले, यह राज्य सरकार की नैतिक जिम्मेदारी है। cm Hemant ने Ranchi के कांटाटोली फ्लाईओवर का किया निरीक्षण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने Ranchi के निर्माणाधीन कांटाटोली फ्लाईओवर का मंगलवार को निरीक्षण किया। उन्होंने कांटाटोली चौक पहुंचकर योगदा सत्संग आश्रम कांटाटोली कोकर फ्लाईओवर निर्माण कार्य की प्रगति का निरीक्षण किया। मुख्यमंत्री ने पदाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा है कि फ्लाईओवर निर्माण कार्य निर्धारित अवधि के भीतर पूरा कर लिया जाए। उन्होंने कहा है कि योगदा सत्संग आश्रम से कांटाटोली चौक होते हुए कोकर के शांति नगर तक बनने वाले इस फ्लाईओवर निर्माण कार्य में समयबद्धता और गुणवत्ता का विशेष ध्यान रखें। उन्होंने Ranchi में आवागमन की सुविधा सुलभ कराने पर जोर दिया। साथ ही कहा है कि लोगों को ट्रैफिक की समस्या से निजात दिलाने के लिए फ्लाईओवर का शुभारंभ होना आवश्यक है। सिमडेगा नाबालिग हत्या मामला। सिमडेगा के कोलेबिरा थाना क्षेत्र में नाबालिग के हत्या मामले को लेकर उसके परिजनों ने कोलेबिरा थाना में अपहरण, दुष्कर्म और हत्या का मामला दर्ज कराया है। परिजनों ने दो युवकों पर हत्या की आशंका दर्ज कराई है। वहीं पुलिस आरोपियों की गिरफ्तारी के प्रयास में जुटी है। दर्ज प्राथमिकी में कहा गया है कि 31 अक्टूबर 2022 की सुबह 10 बजे से 16 वर्षीय नाबालिग अपने घर से मामा के घर लचरागढ़ चटकटोली जाने के लिए निकली थी। मृतक नाबालिग अपने मामा के पास रहकर लचरागढ़ संत डोमनी इंटर कॉलेज लचरागढ़ के प्रथम वर्ष की पढ़ाई कर रही थी। मृतका की बड़ी बहन ने कहा है कि शाम सात बजे मृतका के मोबाइल पर कॉल आया और बताया गया कि आपकी छोटी बहन का कोलेबिरा के आसपास दुर्घटना हो गया है। ठीक उसके दस मिनट बाद दोबारा कॉल आया कि बताया गया कि कोलेबिरा अस्पताल से सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया है। Jharkhand के गरीबों को चीनी नहीं मिलने पर मंत्री उरांव ने दी सफाई। Jharkhand में अंत्योदय योजना के तहत छह महीने तक गरीबों को चीनी नहीं मिली है। इस पर हेमंत सोरेन सरकार के खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि यह सही है कि अंत्योदय परिवार को छह माह से चीनी नहीं मिली। उन्होंने कहा है कि असल में सिंगल टेंडर हो रहा है।
इसमें चीनी की कीमत बाजार की कीमत से अधिक कोट की जा रही थी। हम बाजार भाव से अधिक में चीनी खरीदने के लिए तैयार नहीं थे। फिर से टेंडर हुआ, लोगों ने बाजार मूल्य से कम कीमत कोट की। इसके बाद खरीद हुई और चीनी की आपूर्ति शुरू हो गई है। रांची की चीनी हजारीबाग चली गई थी, उसको वहाँ से लाना पड़ा। उन्होंने कहा है कि जल्द ही रांची में भी चीनी की आपूर्ति शुरू हो जाएगी। उन्होंने बताया कि दाल का वितरण दिसंबर माह से शुरू हो जाएगा। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत मिलने वाले राशन के बैकलॉग के बारे में श्री उरांव ने कहा है कि राज्य सरकार पर चावल देने का बोझ है। एफसीआई ही दो माह देर से अनाज देता है। गरीब कल्याण योजना हम समय से पूरा करना चाहते हैं। Jharkhand आंदोलनकारियों के परिजनों को मिलेगा अधिकार। पश्चिमी सिंहभूम के बंदगांव टोकाद मैदान में Jharkhand आंदोलनकारी शहीद लाल सिंह मुंडा का अड़तीसवां शहादत दिवस मनाया गया। इस दौरान बंदगांव स्थित शासन दीरी पर परिजनों द्वारा पारंपरिक रीति रिवाज के तहत पत्थर को धोते हुए पूजा अर्चना किया गया। इसके बाद ग्रामीणों ने पारंपरिक हथियार के साथ बंदगांव से टोकाद मैदान स्थित शहीद लाल सिंह मुंडा के स्मारक स्थल तक निकाला। जुलूस बंदगांव बाजार स्थित शहीद लाल सिंह मुंडा की प्रतिमा और टोकाद स्थित समाधि स्थल पहुंचकर फूल माला चढ़ाकर दो मिनट का मौन रहकर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। Jharkhand में निजी मेडिकल कॉलेजों में 50 प्रतिशत सीटों पर लगेगी सरकारी शुल्क। नेशनल मेडिकल कमीशन के आदेश पर Jharkhand के निजी मेडिकल कॉलेजों में भी 50 प्रतिशत सीटों पर सरकारी मेडिकल कॉलेजों के लिए निर्धारित शुल्क ही लिया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग ने इसे लेकर Jharkhand संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा को पत्र भेजकर आवश्यक कार्रवाई करने को कहा है। विभाग ने इसी साल तीन फरवरी को नेशनल मेडिकल कमीशन द्वारा जारी उस आदेश को लागू करने को कहा है, जिसमें निजी मेडिकल कॉलेजों को 50 प्रतिशत सीटों पर सरकारी मेडिकल कॉलेजों में लागू शुल्क देना अनिवार्य किया गया। बड़ी नेता की होगी गिरफ्तारी। रांची एयरपोर्ट रोड स्थित ईडी कार्यालय की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। ईडी ने हाल ही में पुलिस मुख्यालय से पत्राचार कर कार्यालय की सुरक्षा बढ़ाने का आग्रह किया है। यह इस बात का संकेत दे रहा है कि हाल के दिनों कुछ बड़ा घटनाक्रम संभावित है। फिलहाल ईडी इस विषय में कुछ भी बोलने से बच रही है। वर्तमान में ईडी दफ्तर में करीब एक दर्जन सीआरपीएफ जवानों का पहरा है। Jharkhand के तीन स्कूलों को राष्ट्रीय पुरस्कार की घोषणा। Jharkhand सरकार ने एक बार फिर राष्ट्रीय स्तर पर अपना परचम फहराया है। बता दें, Jharkhand के तीन स्कूलों को राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए चयनित कर लिया गया है। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा Jharkhand के इन तीन स्कूलों को पुरस्कृत किया जाएगा। इन स्कूलों का चयन स्वच्छता के विभिन्न मानकों पर खरा उतरने के लिए किया गया है। इनमें पश्चिमी सिंहभूम के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय, वहीं नोआमुंडी रांची के कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय, सोनाहातू तथा पश्चिमी सिंहभूम के Tata worker union high school Kadma शामिल है।
प्लस टू शिक्षक नियुक्ति के लिए 12 नवंबर तक भरे फॉर्म। Jharkhand के प्लस टू हाई स्कूलों में स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति को लेकर आयोजित होने वाली स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए अब ऑनलाइन आवेदन 22 नवंबर तक भरे जाएंगे। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने मंगलवार को इस परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन की समय सीमा बढ़ा दी है। इससे पहले ऑनलाइन आवेदन की समय सीमा मंगलवार को खत्म हो रही थी। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने अपरिहार्य कारण बताते हुए आवेदन की समय सीमा बढ़ाने की बात कही है। किसानों की उपज का सही दाम सुनिश्चित करे वरना होगा आंदोलन। धनबाद जिला कमेटी अखिल भारतीय किसान सभा की संगठनिक सम्मेलन जगजीवन नगर में मंगलवार को संपन्न हुई। इस अवसर पर संगठन का झंडा समीरन विद ने फहराया तथा सभी ने शहीद वेदी पर माल्यार्पण किया। इसके बाद सभी ने दो मिनट का मौन रखकर श्रद्धांजलि दी। सम्मेलन का उद्घाटन करते हुए Jharkhand राज्य किसान सभा के संयुक्त सचिव श्याम सुंदर महतो ने कहा है कि केंद्र सरकार की गलत नीति के कारण आज देश के किसान हताश और निराश हैं, इसलिए देश भर के किसान आंदोलित हो रहे हैं। फसल का सही दाम किसानों को नहीं मिल रहा है, कारपोरेट जगत को इसका ज़्यादा मुनाफा मिल रहा है। गिरिडीह में नल जल योजना में घटिया काम। केंद्रीय गृह मंत्रालय के संयुक्त सचिव डॉक्टर सुनील कुमार बर्नवाल का क्षेत्र दौरा दूसरे दिन मंगलवार को भी जारी रहा। उन्होंने जमुआ और सदर प्रखंड के विभिन्न गांवों का दौरा कर योजनाओं का जायजा लिया, जहां कई योजनाओं में खामियां मिली। हर घर जल नल की गुणवत्ता को लेकर उन्होंने नाराजगी जताई और इसे दुरुस्त करने का निर्देश दिया। बर्नवाल सबसे पहले सदर प्रखंड की मटरुखा पंचायत पहुंचे। वहां उन्होंने मटरुखा ग्रामीण जलापूर्ति योजना के तहत होने वाले कार्यों की जानकारी ली। बताया गया है कि इस योजना के लिए टेंडर हो चुका है, अब कार्य प्रारंभ होना है। उन्होंने शीघ्र काम शुरू करने का निर्देश दिया है। देवघर में भी बदलवा सकते हैं अपना घुटना। अब देवघर में भी लोग अपना पूरा घुटना बदलवा सकते हैं। ये सुविधा पूरे संथाल परगना में सिर्फ यहीं उपलब्ध है। बता दें, मंगलवार को सुधीर अस्पताल में हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर के शशि कुमार ने देवघर के झौसागढ़ी मोहल्ला निवासी सुबोध कुम्हरे का बाएं घुटने का निःशुल्क सफल ऑपरेशन किया। आयुष्मान भारत योजना के तहत करीब अढ़ाई घंटे तक चला ये ऑपरेशन सफल रहा। हालांकि डॉक्टर के शशि ने बताया है कि अगर किसी के पास हेल्थ कार्ड नहीं है तो भी वह ऑपरेशन करा सकते हैं। एक घुटना को पूरी तरह से बदलने के लिए सिर्फ यहाँ एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये खर्च करना पड़ेगा। डॉक्टर से 50 लाख की लेवी मांगने वाला पीएलएफआई गिरफ्तार। पुलिस ने शहर के गोकुल नगर स्थित डॉक्टर सौरभ प्रसाद के केयर एडवांस अस्पताल के मुख्य गेट पर नक्सली संगठन पीएलएफआई के नाम पर 50 लाख की मांग करते हुए पोस्टर चिपकाने के आरोप में पीएलएफआई के पूर्व नक्सली सहित एक अन्य को गिरफ्तार किया।
गुमला एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने बताया है कि गोकुल नगर स्थित केयर एडवांस अस्पताल के मुख्य गेट पर पीएलएफआई के नाम पर पर्चा चिपका कर डॉक्टर सौरभ प्रसाद से 50 लाख रुपए की लेवी की मांग की गई थी। पोस्टर चिपकाने की जानकारी अस्पताल कर्मियों के द्वारा डॉक्टर सौरभ प्रसाद को दी गई थी, जिसके बाद डॉक्टर ने गुमला थाना को पूरे मामले की जानकारी दी। बाईस हजार ग्रीन कार्डधारियों को दो महीने से नहीं मिल रहा राशन। जिले भर में लगभग बाईस हजार से अधिक ग्रीन कार्डधारियों को पिछले दो माह से पीडीएस दुकान से राशन नहीं मिल रहा है। लाभुक हर महीने राशन के लिए दुकान पहुंच रहे हैं, लेकिन दुकानदार उन्हें राशन दिए बिना वापस भेज दे रहे हैं। इस संबंध में जिला आपूर्ति पदाधिकारी रंजीता टोपनो ने बताया है कि जनवरी से जून तक बहुत सारे कार्डधारियों के बाहर चले जाने के कारण राशन प्राप्त नहीं हुआ था। अगस्त में छियालीस प्रतिशत राशन का वितरण किया गया। उन्होंने बताया कि इस महीने जिले के कुछ डीलरों को ही राशन वितरण के लिए नहीं दिया गया। इन्हें इन डीलरों के पास से जो पूर्व में बच गए थे उससे ही री एडजस्टमेंट कर सितंबर अक्टूबर के लिए बांटा जाएगा। राष्ट्रपति के आगमन की तैयारियां जोरों पर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भगवान बिरसा मुंडा की जयंती मनाने 15 नवंबर को उनके गांव उलिहातू आ रही हैं। यह पहला मौका है जब राष्ट्रपति का आगमन उलिहातू हो रहा है। Jharkhand में बिरसा मुंडा के नाम के बगैर राजनीति की शुरुआत नहीं होती। संसद में बिरसा मुंडा की आदमकद प्रतिमा लगाई गई है। बिरसा के गांव उलिहातू को सरकार ने शहीद ग्राम और उसके पहले आदर्श ग्राम का दर्जा दे रखा है। गांव के लोग जानते हैं कि हर साल गांव के विकास का पहिया तब एक बार घूमता है जब किसी बड़े नेता का आगमन उलिहातू होता है। इस बार भी राष्ट्रपति का आगमन हो रहा है। ऐसे में उलिहातू के विकास का पहिया तेजी से घूमने लगा है। बावजूद इसके उलिहातू की बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति शायद इन पंद्रह दिनों में संभव नहीं है। Jharkhand के राजस्व उप निरीक्षकों ने दी उग्र आंदोलन की चेतावनी। Jharkhand राज्य राजस्व उप निरीक्षक संघ के आह्वान पर मंगलवार को जिले के राजस्व उप निरीक्षक हड़ताल पर रहे। इससे जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, दाखिल खारिज, भूमि सीमांकन, ऑनलाइन सुधार, विविध वाद, भूमि हस्तांतरण, Jharkhand राज्य फसल राहत योजना, पीएम किसान योजना एवं विभिन्न प्रकार के आवेदन पत्र, सामाजिक सुरक्षा से संबंधित वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन सहित सभी राजस्व संबंधी कार्य प्रभावित रहे। वहीं संघ ने कहा है कि जब तक हमारी ग्यारह सूत्री मांगें पूरी नहीं होती तब तक हड़ताल जारी रहेगा। साथ ही उग्र आंदोलन की भी चेतावनी दी है। कहा, आने वाले समय में आंदोलन और भी उग्र होगा। धरना स्थल पर मुख्य संरक्षक भरत कुमार मौजूद थे।
जनजातियों के हक के लिए आवाज़ बुलंद करने की आवश्यकता। जनजातीय सुरक्षा मंच के तत्वावधान में मंगलवार को हरिहरपुर जामटोली पंचायत के खुरहा टोली मैदान में बैठक हुई। इसमें संपूर्ण जनजातीय समाज को एकजुट होकर अपने हक और अधिकार के लिए आवाज़ बुलंद करने का आह्वान किया गया। बैठक में मंच के जिला अध्यक्ष जगन्नाथ भगत ने कहा है कि जनजातीय समाज के आरक्षण का लाभ कुछ दूसरे समाज के लोग उठा रहे हैं। इससे जनजातीय समाज के हक अधिकार पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है। इसके लिए 27 नवंबर को मोराबादी मैदान Ranchi में होने वाले कार्यक्रम और जुलूस में भाग लेने का आह्वान किया गया। लातेहार गोलीकांड में घायल तीन जवानों को मिली नई जिंदगी। लातेहार गोलीकांड में घायल तीन मरीजों को पारस एचईसी अस्पताल ने नई जिंदगी दी है। इक्कीस अक्टूबर शुक्रवार को आपातकालीन की स्थिति में तीन मरीजों को पारस हॉस्पिटल Ranchi में भर्ती कराया गया था। बता दें, एक मरीज को छाती में, एक मरीज को कॉफ मसल में और एक मरीज को जांघ में गोली लगी थी। जिन मरीजों को पैर के हिस्से में गोली लगी थी, उन मरीजों के पैरों में से गोली के टुकड़े को बाहर निकाल दिया गया और जिस मरीज के छाती में गोली लगी थी उसकी हालत नाजुक थी। डॉक्टर रमेश दास एवं डॉक्टर ओम प्रकाश ने पाया कि गोली मरीज के लंग्स को आर पार करते हुए बाहर निकली है। वैश्य समाज के आंदोलनकारी छह को होंगे सम्मानित। Jharkhand राज्य निर्माण में वैश्य भूमि पुत्रों की भूमिका व उनकी वर्तमान स्थिति विषय पर छह नवंबर को सेमिनार होगा। वैश्य मोर्चा के तत्वावधान में यह आयोजन प्रेस क्लब में सुबह साढ़े ग्यारह बजे होगा। इसका शुभारंभ Ranchi के सांसद संजय सेठ करेंगे। इसमें Jharkhand के आंदोलनकारी स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता मुख्य अतिथि होंगे। वहीं Jharkhand आंदोलन से जुड़े पूर्व मंत्री रामचंद्र केसरी, पूर्व विधायक गौतम सागर राणा, वरिष्ठ पत्रकार विष्णु मौजूद रहेंगे। चाईबासा में पिता ने अपने दो बेटियों को मार डाला। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले में डबल मर्डर का एक सनसनीखेज मामला सामने आया है। कराईकेला थाना क्षेत्र के परसा बहाल गांव में सोमवार रात इंसान से हैवान बने एक बेरहम पिता ने अपनी ही दो मासूम बेटियों के गले काटकर उनकी निर्मम हत्या कर दी। पुलिस ने बताया है कि आरोपी युवक बुधन सिंह बोदरा ने सोमवार रात को अपनी आठ वर्षीय बेटी नीमा बोदरा और छह वर्षीय बेटी हीरामुनी बोदरा की तेज धारदार हथियार से गला काटकर हत्या कर दी। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजकर मामले की जांच शुरू कर दी है। कारोबारी अमित अग्रवाल हुए फिट। ईडी द्वारा गिरफ्तार किए गए कोलकाता के चर्चित कारोबारी अमित अग्रवाल को Ranchi के रिम्स अस्पताल से वापस Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार भेज दिया गया है। इससे पहले बीते शुक्रवार को अमित अग्रवाल ने पेट दर्द की शिकायत की थी, जिसके बाद पुलिस सुरक्षा में उन्हें बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार से Ranchi के रिम्स अस्पताल लाया गया था। बता दें, रिम्स से मिली जानकारी के अनुसार अमित अग्रवाल के पेट में इन्फेक्शन था।
नगर निगम चुनाव दिसंबर में, घोषणा इसी माह। Jharkhand में नगर निगम चुनाव को लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है। Jharkhand राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा नवंबर के अंत में नगर निकाय चुनाव की घोषणा किए जाने की संभावना है। यदि सब कुछ ठीक रहा तो दिसंबर के तीसरे सप्ताह में चुनाव होगा। चुनाव तैयारी को अंतिम रूप देने में जुटे आयोग के अधिकारियों का मानना है कि सभी प्रक्रिया 15 नवंबर तक पूरी कर लेनी है, जिसके बाद आयोग सरकार को निर्वाचन का प्रस्ताव भेजेगा। राज्य निर्वाचन आयोग के सचिव राधेश्याम प्रसाद ने कहा है कि जिला स्तर पर मतदाता सूची प्रकाशन और वार्ड सदस्यों के आरक्षण की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। इस वर्ष परिसीमन नहीं होने की वजह से जनगणना वर्ष 2011 के आधार पर गठित वार्ड क्षेत्र में चुनाव कराए जाएंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.